हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का study paineci में। तो ये class 12th bhugol का chapter 6 है, जिसका नाम है द्वितीयक क्रियाएँ। इस पार्ट से जितने इंपॉर्टेंट प्रश्न बन रहे हैं मैं आपको समझाता हुआ चलूँगा। पहला प्रश्न है कि द्वितीयक क्रिया किसे कहते हैं। क्या पहला प्रश्न आपका बनेगा कि द्वितीयक क्रिया किसे कहते हैं, तो आंसर आप लिखेंगे द्वितीयक क्रियाएं वे क्रियाकलाप हैं जिनसे प्राथमिक उत्पादों को क्या अधिक उपयोगी उत्पादों में बदला जाता है। द्वितीयक क्रिया वे क्रियाकलाप हैं जिनसे क्या प्राथमिक उत्पादों को अधिक उपयोगी उत्पादों में बदला जाता है। जैसे आप उदाहरण लिखेंगे, कोई लकड़ी है उसको फर्नीचर बना देना, यानी लकड़ी से कुर्सी, मेज, तख्ता, दरवाजा आदि बना देना। दूसरा उदाहरण है कपास द्वारा कपड़े का निर्माण करना इत्यादि तमाम ऐसे उदाहरण हैं। द्वितीय क्रियाकलाप को ही क्या हम लोग विनिर्माण उद्योग भी कहते हैं। आशा करता हूँ आप मेरी इतनी बात समझ पा रहे होंगे। अगला प्रश्न इसमें बनेगा कि उद्योगों की अवस्थिति को प्रभावित करने वाले कारकों का विस्तार से क्या वर्णन कीजिए। तो आप क्या करेंगे, उत्तर लिख दीजिएगा कि उद्योगों को प्रभावित करने वाले निम्नलिखित कारक हैं। पहला कौन कौन सा है, बाजार तक अभिगम्यता। निम्नलिखित आप पांच कारक मैं आपको बताऊंगा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। तो बाजार तक अभिगम्यता, देखिए किसी भी उद्योग को स्थापित करने के लिए बाजार की अभिगम्यता जो है सबसे अहम भूमिका निभाती है। लोग अपने उद्योगों को ऐसे क्षेत्रों में स्थापित करते हैं जहां बाजार की क्या निकटता हो, जिससे वे अपने तैयार माल को कम समय और कम लागत पर बाजार में आसानी से उपलब्ध करा सकें। ये इतनी बात आपको समझ में आई। कोई भी उद्यमी होगा वह अगर उद्योग स्थापित करेगा तो वह देखेगा क्या बाजार की अभिगम्यता है, यानी बाजार की निकटता है, नहीं तो वह अपना तैयार माल कहाँ बेचेगा। जब बाजार ही नहीं होगा नज़दीक तो दूर लेके जाएगा, उसको क्या होगा, हानि होगा। तो बाजार तक अभिगम्यता पहला पॉइंट है आपका। दूसरा पॉइंट है कच्चे माल की प्राप्ति। तो देखिए इसमें कोई भी उद्यमी जो होता है वह कच्चा माल भी देखेगा कि कच्चा माल कहाँ पर आसानी से प्राप्त हो जाएगा। तो इसमें लिखेंगे उद्योगों में बहुत बड़ी मात्रा में कच्चे माल की आवश्यकता होती है। यदि यह कच्चा माल दूर से मंगाया जाता है तो परिवहन में बहुत अधिक खर्च होता है। यदि यही कच्चा माल भारी है तो परिवहन मूल्य अधिक लगता है और लागत खर्च भी क्या बढ़ जाता है। अतः जिन क्षेत्रों में भारी कच्चे माल की प्राप्ति होती है और अधिकतर उद्योग इन्हीं क्षेत्रों में क्या स्थापित हो जाते हैं। अब इसको मैं आपको समझाता हूँ। कच्चे माल की प्राप्ति देखिए कैसे उद्योगों को स्थापित करने में अहम भूमिका निभाता है। देखिए कच्चा माल कोई भी उद्यमी होगा वह कोई भी उद्योग स्थापित करेगा। जैसे मान लीजिए कोयला का सप्लाई आपको करना है तो कोयले की खान जहाँ होगी वहाँ आप जाएंगे, अपनी क्या कंपनी स्थापित करेंगे, वहाँ आपको आसानी से कच्चा माल भी प्राप्त हो जाएगा। अगर वही चीज़ आप जहाँ कोयला नहीं प्राप्त हो रहा है उससे बहुत दूर जाकर आप अपनी कंपनी स्थापित कर दे रहे हैं, तो क्या आप वहाँ से जहाँ कोयला है उतना दूर तक आपका ट्रांसपोर्टेशन की भी खर्चा ज़्यादा आएगा, तो आप क्या हो जाएंगे, बर्बाद भी हो सकते हैं। तो कच्चे माल की प्राप्ति भी क्या उद्योगों की स्थिति को प्रभावित करने में अहम भूमिका निभाती है।
अगला पॉइंट आप लिखेंगे श्रम आपूर्ति तथा अभिगम्यता। ये भी देखिए क्या उद्योगों को स्थापित करने में अहम भूमिका निभाता है। जैसे देखिए उद्योगों के स्थानीकरण में मानवीय श्रम की सस्ती और सुलभ आवश्यकता एक महत्वपूर्ण कारक रहा है, जिसके चलते उद्योग ऐसे स्थानों पर भी स्थापित किए जाते हैं जहां पर उनको सस्ते व कुशल क्या श्रमिक आसानी से प्राप्त हो सकें। आप उद्योग स्थापित कर लिए, आपको कुशल श्रमिक मिल ही नहीं रहे हैं तो आपकी आपकी मशीनें कौन चलाएगा? जब आप मशीनें ही नहीं चलाएंगे तो आपके उद्योग से कोई भी वस्तु उत्पादित ही नहीं होगी। तो श्रम आपूर्ति तथा अभिगम्यता भी क्या उद्योगों की स्थिति को प्रभावित करने में अहम भूमिका निभाती है। अगला पॉइंट आप लिखेंगे शक्ति के साधन तक अभिगम्यता। ऐसे उद्योग जिनमें ऊर्जा की खपत बहुत अधिक होती है उनको ऊर्जा उत्पादक स्रोतों के पास क्या स्थापित किया जाता है। जैसे देखिए एल्युमिनियम उद्योग, लौह उद्योग, स्टील उद्योग आदि ऐसे उद्योग हैं जिनको क्या शक्ति के साधन तक जो अभिगम्यता होती है वहाँ पर स्थापित किया जाता है। जैसे देखिए शक्ति के साधन जैसे एल्युमिनियम उद्योग है, इसमें क्या बिजली की बहुत ही अत्यधिक आवश्यकता होती है। बिजली के द्वारा ही क्या कल फैक्ट्रियाँ या कंपनियाँ ही जो होंगी, मशीनें होंगी, वो चलेंगी। तो शक्ति के साधन ऐसे उद्योग जिनमें ऊर्जा की खपत बहुत अधिक होती है उनको ऊर्जा उत्पादक स्रोतों के पास स्थापित किया जाएगा। अगला पॉइंट आप लिखेंगे परिवहन की सुविधा। इसमें देखिए जब कोई भी वस्तु कंपनी के द्वारा उत्पादित कर दी जाती है तो उसको एक जगह से दूसरे जगह तक ले जाने के लिए परिवहन सबसे अहम भूमिका निभाता है। तो उद्योगों के लिए कच्चे माल को लाने और उत्पादित तैयार माल को बाजार तक पहुंचाने के लिए परिवहन की आवश्यकता होती है। इसलिए स्थानीकरण ऐसे ही स्थानों पर होता है, यानी ऐसे ही स्थानों पर उद्योग स्थापित किए जाते हैं जहां तीव्रगामी परिवहन की सुविधा उपलब्ध होती है। तो पांच पॉइंट आपके इसमें कंप्लीट हो गए। अब देखिए आपका अगला प्रश्न बनेगा कि कुटीर उद्योग एवं छोटे पैमाने के उद्योग में पाए जाने वाले मुख्य अंतर को स्पष्ट कीजिए। तो आप लिख दीजिए एक साइड कुटीर उद्योग, दूसरे साइड में छोटे पैमाने के उद्योग। कुटीर उद्योग में पहला पॉइंट आप लिखेंगे इनमें स्थानीय कच्चा माल का प्रयोग किया जाता है, जबकि छोटे पैमाने के उद्योग में स्थानीय कच्चा माल उपलब्ध न होने से दूर से क्या मंगाया जाता है। कुटीर उद्योग में दूसरा पॉइंट लिखेंगे कि कुटीर उद्योग दक्षता के आधार पर परिवार के सदस्यों द्वारा चलाए जाते हैं, जबकि वहीं पर छोटे पैमाने के उद्योग श्रमिकों की सहायता से क्या चलाए जाते हैं। अगला पॉइंट आप लिखेंगे कुटीर उद्योग आज के औद्योगिकरण की आधारशिला माने जाते हैं, वहीं पर छोटे छोटे उद्योग कुटीर उद्योग का ही क्या विस्तृत रूप है। देखिए जब कुटीर उद्योग जो होता है वह जब बड़ा रूप ले लेता है थोड़ा सा, तो वह क्या होता है छोटे पैमाने का उद्योग कहलाने लगता है। अगला पॉइंट आप इसी में लिखेंगे इनके उत्पादों से परिवार की आवश्यकता पूरी की जाती है तथा अधिशेष को स्थानीय स्तर पर बेचा जाता है। देखिए कोई भी वस्तु जब उत्पादित कर लिया जाता है तो परिवार को जितनी आवश्यकता होती है वो ले लेते हैं, इसके बाद जो बचता है उसको बाजार में बेचकर कुछ रुपया कमा लेते हैं।
जबकि छोटे पैमाने के उद्योग में इनके उत्पादों को व्यापारी के माध्यम से बाजारों में क्या बाजार बेचा जाता है। कोई भी वस्तु उत्पादित होगा छोटे पैमाने के उद्योग में, उसको क्या पूरी तरह से क्या बाजार में बेच दिया जाएगा। आशा करता हूँ आप इतने पॉइंट जरूर समझ में आए होंगे। तो इसी प्रकार के मददफुल वीडियो पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।